वेलकम टू दे चाइनल ग्यापन एकेडमी अगर आप यह विडियो देख रहे हैं तो आपको यह हम बता दें ठीके? कि अगर देखें आपके एक्जाम में ग्राफ तो खेर फिक्स है एकदम ग्राफ आएगा ही आएगा अगर आपको पांच नंबर वहां से यहां से हासिल करना है तो ग्राफ को ध्यान से समझेए ग्राफ मुस्किल नहीं होता है पूरे अगर देखा जाए मैथमेटिक्स में अगर पांच नंबर वाला जितना भी क्वेशन पूछता है उसमें सबसे कोई असान होता है तो वह सिर्फ एग्राफ होता है जो इजी वे में आप उस नंबर को हासिल कर सकते है तो बिना देर की हम लोग ग्राफ को पहले समझें कि आखिर ग्राफ बनता कैसे है याद है कि यह थिरी लेसन है और थिरी लेशन के चाप्टर का ही नाम है दो चरवाला रैखिक समिकरण युग्म युग्म का मतलब होता है जोड़ा तो बताइए इसमें दूगो चर भी है चर का मतलब ABCD का दूगो पार्ट है ठीक है युग्म माने होता है जोड़ा आदोठो जोड़ा में दिया है और इसी से हम लोग को ग्राफ खिचना है हम लोग यहाँ बोड़ पर ग्राफ खिचने की कुश्च करें कैसे बनाते हैं देखिएगा यहाँ हम ऐसे खिच दे रहे हैं आपको एक लाइन इस लाइन को हम लोग नाम देते हैं x अक्च इसको x बोलते हैं और इसको x- बोलते हैं इसको लिख देते हैं y और इसको y- यह होता है प्लस में 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ 0 जीरो कामा 0 दोनो x का भी value 0 और y का यहाँ पर देखिए 1, 2, 3, 4, 5 आपकी मर्जी जितना बड़ा आप लिखना चाहें लिख सकते हैं ठीक है यहां यह negative होता है minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 और यह minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 ज्यादा मतले कि अगर आपको लिखना है तो आप लिख सकते हैं अगर सौक चड़ा है तो लिख सकते हैं इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ आप question ध्यान से समझेगा, इस पहला equation को आप solve कीजिएगा, x plus 2y is equal to 4, ठीक है, इस पहले equation को solve करने के बाद इस पर line खिछते हैं, आपको एक चीज हम बता दे, यहाँ एक equation को solve करने के बाद इसमें एक line खिचाएगा, फिर इसको solve करने के बाद दूसरा line खिचाएगा, ध्यान से देखिए, इस equation को solve करते हैं, यह equation है क्या, graph में एक चीज जिन्दगी भर के लिए आप रट लीजिए, ठीक है, कुछ-कुछ चीज है, रट लेना ही, मतला दिमाग में fit कर लेजिए, इस graph में अपने मन से x का value कुछ भी भरिए, ठीक है, आपकी मर्जी, जो आपको word अच्छा लग, जो आपको number अच्छा लग, यहाँ भरिए, जब एउ का value, तो second वाला अपने से निकल जाएगा, हम यहाँ भर रहे है, x का value 0, ठीक है, अगर यहाँ हम x का value 0 भरेंगे, तो यहाँ देखे, 0 में 2y जोड़ने से, तो कोई फायदा नहीं, खाली 2y बच जाएगा, ठीक है, I cut जाएगा 2 दूना 4, यहाँ बराबर कितना हो गया, 2 हो गया, यानि एक डबबा यहाँ हम बना लेते हैं, ठीक है, फर्स्ट वाला एक डबबा में लिखते हैं, x हो गया, y हो गया, हम क्या भरें, x का value अपने से 0 भरेंगे, तो y का value क्या मिल गया है, 2, ठीक है, इस equation में, अब यहाँ पर एक बर देखिए, असान तरीका यह है, कि पहले 0 मान के चेक, 0 भर के बनाए, ताकि एक बर में आपको सल्फ हो जाएगा, जल्दी बनता है, इसे ठीक है, आपको समय भी बचेगा, नहीं तो आपकी मर्जी, अगर यहाँ पर कोई भी नंबर भरना चाते है, तो गलत नहीं होगा, लेकिन अगर बड़ा नंबर भरिएगा, तो फिर आपको कटाने वगरा में परिशानी आ सकता है, और फंख जाएगा, तो फिर आपका समय निकल सकता है, तो आप अपना समय भी बचाएए, ठीक है, यहाँ देखिए, एक बार एकस का वैलू जिरो, अब एक बार वाई का वैलू जिरो भरो, वाई बराबर अगर जिरो भरिएगा, यहाँ जिरो, तो एकस हो जाएगा ही, अब प्लस, टू इन्टू, जिरो इकवल टू फॉर, वाई का वैलू हम जिरो भर है, तो एकस पॉलस जिरो में 2 से गुना कीजिएगा, तो जिरो भराबर 4, एकस में जिरो जुडिएगा, तो एकस से हो जाएगा, एकस बराबर क्या है, चार, दोबारा, x का value यह 0 नहीं बर सकते हैं जो एक बार एक ही बार इस्तमाल करना है ठीक है तो एक बार हमने x का value 0 बारा एक बार y का value 0 बारा हिसाब हो गया बराबर जब y का value हम 0 रखे तो x का value क्या मिला? 4 यह देखिए अब इधर देखिए ग्राफ खिशते हैं पहला वाला x का value 0 तो 0 तो यहाँ पे होता है 0 कमा 0 तो जब x का value 0 तो y का value क्या आया है? 2 आया है y वाला यह प्लस वाला 2 यहाँ पे जहाँ पे होगा उसको डार कर दीजेगा ठीक है? उसके बार देखिए एक बार x का value 4 बर यह तो x का value क्या हो गया, x यह ही नहीं, 4, आ y का value 0, तो यह हो जाएगा, ठीक है, यानि देखिए तो point से बाहर क्या क्या मिला है, के अंदर से, यह और यह, इस दोनों line को मिला देजिए, अब बताइए, कि यह वाला, इस equation से दो ठो एको line खिचा गया कि नहीं, x पॉलस 2y बराब is equal to 12, यहां हम direct इसको बना रहा है, बीना भरे, बीना भरे का मतलब आप लोग यह मच समझे है, कि बीना भरे कैसे हो सकता है, कोई जादू हो दू नहीं है, देखिए यहां पे, x का value यहां 0 भरिएगा, यहां 0, तो 0 में 2 से गुणा होगा, तो 0 हो जाएगा, किसी अंक में 0 गुणा के चकर में, ठीक है, तो बेचारा अपने जैसा बना देता है, ठीक है, तो यहां अगर आप 0 से multiply कहें, तो इतो खतम हो गया है, तो का बचेगा, 4y बराबर क्या बचा, 12, इसको कटाईगा तो होजएगा, 4, 3, 12, y बराबर का होगा, 3 होगा, यानि x बराबर अगर 0 रखे, तो y बराबर मिला 3, अब y बराबर 0 रखे, तो जब आप y बराबर 0 रखेंगे, यहां y के जगा पर का लिखेगा, 0, तो 4 में 0 से गुणा कीजिएगा, तो यह भी तो खतम हो गया, तो बचा 2x यह भी हट जाता है, 2x बराबर 12 बचा, और इसको कटाईगा तो 2 चक x बराबर का आया, 6 आया, x बराबर कितना आया था, कितना आगया, 6 आगया, यानि स्वमिकरण कौन सा था यह निक देजगा, हम डारेक्ट आपको बता हैं, ठीक है, अब फिदर साइड में डख लिजगा, एक बार x कमान 0, एक बार y कमान 0, इसका अगर आप खिजिए, x बर साइडेन में ना है, तो यह दोनों x है, यह दोनों y है, तो यह x बराबर एक बर 0, तो y 3 आया था, तो y 3 हो गया, अब फिर एक बार x बराबर 6, x बराबर यहां 5 है, तो यहां छे डाली, 6 हो गया, और y बराबर क्या हो गया, 0, तो y यहां पर 0 है, तो यहां पर हम लिख दि 12 अब देखे यह दोनों लाइन आपस में सामनांतर है ट्रेन के पट्री के जैसा है तो जब ट्रेन के पट्री के जैसा है तो यह गराफ खिचा गया यह लाइन क्या है आपस में शमांतर है ठीक है यानि पैरलल है अब हमको एक बात बताईए आपसे एक चीज बताए अगर में इसमें आप से कोषन पूशन कि बताये कि इसमें कितना हल होगा तो एक भी हल नहीं होगा क्योंकि हम बताए थे तो अगर दो यह लाइन चीचा जा रहा है तो लाइन जितना जगह पे कटेगा उतना हल होताईicular समझने उतना सोलुषन होता है तो अब बता है यहां को गई नहीं कटा है नहीं होता है तो एक हल होता है अगर यही क्या होता है ए किते हैं 3.1 में यह ऐसे हम अपने से एक्जामपल देखें समझा है 3.1 में question number 1 सबसे पहले question को पढ़के दोठो हमको समीकरण निकाल लेना है कोसेच यह करना है 3.1 में यही तो मेन है पढ़के किसी तरह देखो समीकरण अगर दोठो दिया है तब तो बहुत असान है आराम से हम लोग क्या लेंगे समीकरण को भरके 0 और निकाल लेंगे लेकिन अगर language में question दिया है तो language पढ़के उसको पहले समीकरण दोठो equation बनाना प confusion किसमें आता है इस वाला जो question आता है ना पांच साल पहले छे साल बाद तो इसमें बड़ा confusion आयता है कि यह किस टाइक पर कोशन यह क्या बला है ठीक है तो यह बला नहीं है यहां सल्व कि यह सब बला खतम हो जाएगा यहां समझिएगा कर रहा है कि यहां पर अफताब टे साथ साल क्या बला है जी सैवेन यहर्स एगो पहले ठीक है यानि 7 साल पहले एगो मने एगवाला मत समझना साथ साल पहले मैं तुमसे सात हुना था आज बोला है यहां यहां पर कौन अफताब हो गया उसकी बेटे हो अभी क्या कंडिशन बतार है अई अपने बेटी से कर र था है ठीक है तो उम्मपरजेंट में मानना पढ़ ए कि अफ्ताब की आईू मालो यहां पे x लेड़ भी अफ्ताब एज यहां पे x मान सकते है निकी माना की अफ्ताब की आईू is equal to x तो उसकी पुत्री की आईू क्या हो कि अभी मानली जी कि हम लोग का जो भी उमर है 22 वरस है किसी का उमर मानलो की 10 वरस है ठीक है और किसी का उमर मानलो की 12 वरस है हम बोले कि आज से तीन साल पहले इसकी आयो कितनी होगी तो इसका तीन घटाएंगे तेनी 7 साल होगा तो क्या इसका उमर वारुका रहेगा इसका भ को होगा तो योभी तो तीन सल पहले नौई सल सोगा rega इसने में से भी तो तीन साल घटाएंगे तो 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 यहां बोला कि 7 सल पहले तो दोनों में से यहां नहीं आ लीखें और ढोवजू कि इसका एक से अफ साथ Natural कितना है एक्स तो 7 साल पहले, 7 साल कौम करना पड़ेगा न, जिसे मान लोग कुछ दिर के लिए X नहीं माने कि हम अफताब का उमर माने 30 वरस, कितना माने 30 वरस, अब फिर बोले कि 7 साल पहले, तो बताइए 7 साल घटाने पड़े, इसके कितना उमर हो जाएगा, 23 वरस होगा, यानि हम क्या क पहले इसका भी तो यह उमर थोड़े घटता है, घटेगा तो दोनों का होगा, क्यों दोनों का होगा, 7 साल पहले ऐसा थोड़े किये, 5 साल के तो आजो 5 साल के होगी, 10 सल बात 5 साल की होगी, ऐसा नहीं है, उमर 7 साल, समय नहीं रुखता है, समय किसी के लिए इंतजार नही एकस माइनस सेवेन आ यहां पे साथ साल पहले अफताब की पुत्री की आयू कितना हो जाओ य माने हो ना तो य माइनस सेवेन अब यहां लिखना प्रस्ण से ठीक है यहां प्रस्ण से होगा क्या दोनों को बराबर करना यहीं दिमाग में रख लो कभी भी एज वाला कुश्चन में दोनों का ऐसे बराबर कर जाओ क्या बोला है कि साथ साल पहले यह अफताब बोला है अफताब का उमर यह है याद रखीगा अफताब बोला है कि हम तुमसे साथ गुना है कितना गुना है साथ गुना तो जब ही बोलेगा आफताब साथ गु लंगा यहां है यह मोद्व कोई बोलेगा कि माल यह दो भाई है अगर बोले कि यह बड़ा-भाई सातगुना यह चार गुना तो गुणा छोटे भाई में होगा ताकि दोनों को बराबर मिला सके तो यहां पर बोला गया है अफताब साथ गुणा है तो गुणा किस में किये है बेटी में किये है अब यहां पर सल्व करो एक एक्वेशन यहां से बनेगा देखिए यहां पर जो बोला उस हिसाफ से चल र वाले भाग को एक तरफ तो 7 को इधर बेजो और इसको इधर ला तो X-7Y और यह हो जाएगा कितना बचा माइनस 49 बचा यह माइनस में इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा ठीक है X-7Y is equal to यहाँ देखिए तो 49 में से 7 जाएगा तो कितना बचेगा 2 और यह 4 माइनस में 42 यह समी करण एक बचा आपका एक हो गया यह इस्तिति फरस्ट था पहला कर्डिशन आगे देखो अब अलसो 3 years from now अब कह रहा है कि अब से यहाँ देखे कह रहा है साथ साल पहले वो X-Y जो दिया है अब से 3 साल बाद ठीक है वो कितना गुना I shall be 3 times as old as you will be यानि कि कह रहा है कि अब से 3 साल बाद मैं तुमसे 3 गुड़ा हो जाओंगा मेरे को एक बात यहाँ आप बताईए देखिए कैसे अब हम बोले कि आपका उमर माली जी दस बरस है हम बोले कि मेरा उमर साल नहीं है मेरा बाइइस समझे इस हिसाब से तो बढ़ेगा दोनों में तो यहाँ बताईए समय दोनों में बढ़ेगा न तिस्तिति टू क्या होगा सिथे कमा तीन получится यहाँ पर लिंख एक थीन साल बाद याउसा पर दीन साल बाद उसकी पुत्री की आईए आईओं अफताब की आयू, तीन साल जोड दीजिए, तीन वरस यही सेम रहेगा पुत्री की आयू, तो Y पॉलस 3, फिर यहां लिखिएगा सेम यही, दोनों को बराबर किजिएगा, X पॉलस 3 और Y पॉलस 3, कौन किस से गुना होगा, तो पिता जी हो जाते हैं 3 गुना, तो गुना किस में होगा, बेटा जी में, ठीक है, तो यहां देखिए, अब इसको सल्प किजिए, X प्लस 3, यह हो जाएगा 3 Y प्लस 3, X प्लस, एक जात को एक जाएगा, तो माइनस में, और यह हो जाएगा 3, यह प्लस में इधर जाएगा, तो आपका क्या हो जाएगा, 3 तरी का 9 यहां प को मिल गया second वाला यह मिल गया यह बोला है कि represent this situation algebraical and graphical यानि की कर है कि algebra के रूप में भी दिखाई यह अग ग्राफ भी इसका खीचिए तो देखिए algebra में तो हो गया यहाँ पर देखिए को बोलते है algebra एक ठो यह हो गया equation यह दो ठो आपका algebra हो गया अब इसका हम लोग को graph खीचना है यानि plus वाला बना कर कैसे इसका क्या खीचना है ग्राफ खीचना है तो पहला equation क्या है यहाँ पर इसको आप note down कर लिए इसकीन सोट लिए दोनों का यह graph हो दोनों का यह algebra हो गया अब इसका हम लोग graph खीचेंगे x कमान अपने से भरेंगे y कमान निकलेगा सबसे पहले इसका एसकीन सोट लिए अब यहाँ पर हम लोग इसका खीचते हैं graph तो यहाँ देखिए इसका हम लोग graph कैसे खीचते हैं ध्यान से समझेए क्योंकि यहाँ से 5 नमबर फिक्स है अगर यह दिमाग में आपके फिक्स है तो 5 नमर भी फिक्स है देखिए कैसे graph की चेंगे तो यह भी एक असान चेप्टर में आता है graph सबसे असान होता है कोई भी आधमी खीच सकता है बस एक बार थोड़ा सा समझना क्या है देखिए यहां पे जो भी डेटा दिआ गया है इस equation जो भी यहां पे Algebra दिआ गया है जो भी यहां पे अमझ लिए इस समीकरोर को हम लोग बनाएंगे अब बनाने के बाद जो भी x और y कमा निकलेग suffrem यह को डब्र में ही कठा करेंगे ठीक है ताकि इसमें ले जाके भर सके इसका यहाँ पे अधिकार दिला सके देखिए कैसे पहला equation ने x-7y equal to minus 42 first equation यह दिया है इस equation को हम लोग solve करते हैं solve कैसे करते हैं तो एक चीज हमेशा याद रखिएगा solve करते समय क्या याद रखना है x और y का value direct कभी भी नहीं निकल सकता है ego value दिया रहेगा तभी दुसरे का मान निकलेंगे अब मान लेजे कि दो आदमी है आद दोनों के दोनों इनार में कूच चुके हैं मतलब जो कुआ होता है उसमें कूच चुके हैं तो भाई बाहर निकलेंगे कैसे ego बाहर रहेगा तब न खीचेगा तो दुसरा भी बाहर निकल जाएगा वैसे ही यहाँ पर भी ego पता रहेगा तो दुसरा भी पता हो जाएगा तो यह ego पता होगा कैसे तो देखिए यहाँ पर बहुत खुश्टी की बात यह है कि कुछ भी यहाँ पर मान सकते है X का मान जो आपको बहतर लगए लेकिन मानिएगा अच्छा चीज ताकि देखिए जैसा आप 20 बोहिएगा वही चीज उपजेगा अगर ज्यादा बड़ा नंबर मानिएगा तो कटा पड़ेगा तो यहाँ सबसे आसान होता है zero मानना जिरो मानिएगा इसमें थोड़ा सा परसानी होता है लंबबा यह खिचना पड़ता है बागी कहीं परसानी नहीं होता है देखिए हम यहाँ पे X का मान अपने से 0 मानते है X बराबर 0 तो जब यहाँ पे X बराबर 0 एक्स कमान जीरो यह उतार देंगे, जैसे को तैसे उतार देंगे, इसमें कोई छेड़ छाड़ नहीं करेंगे, तो इसका तुमान खतम हो गया ना, खाली का बच्चा, 7y is equal to minus 42, minus से minus का हिसाब किताब हो गया, और यह कितना हो जगा, 7 शक ब्याली सो, y बराबर कितना है, 6, ब हम भरेंगे, y कमान 0, सेम चीज बार बर नहीं भरेंगे, तो y कमान हम लोग 0 भर सकते हैं, equation यही तो है, यही तो equation इसी में भरना है, x minus 7, y कमान 0, minus 42, तो जब देखिए, 0 में किसी भी चीज़ से गुणा किजिए, उस सब 0 बना देता, 0 एक ऐसा गदहा नंबर है, इस गदह equation first से हम लोग को यह data जो भी मिलना था, इस से हम लोग यह चीज प्राप्त किये, अब दुसरा समिकरन उठाएंगे, ठीक है, इस समिकरन को उठा करके फिर से एक data तयार करेंगे, देखिए, x minus 3y equal to 6, अगर हम x बराबर भरें यहाँ पे, 0, तो जब यहाँ 0 भरेंगे, तो यह हो जाएगा, minus में 3y equal to 6, जब यह खतम हो जाएगा, तो 3y और 6, 3 दूना कितना हो गया, 6, y बराबर ही minus से 2 है, तो इधरे रहता है, यह मत कि यह minus में इधर जाएगा, तो दो पॉलस में हो जाएगा, यह minus किसी number को लेके जाता है, तब symbol बदलता है, तो यहाँ पे minus y बर कटाने के बाद direct y बराबर minus 2, यह भी data एक box में तयार रखेंगे हम लोग, ठीक है, x और y, जब हमने x का मान 0 रखा, तो y बराबर minus 2 आया, ठीक है, अब इसी equation में, यहाँ पे हम लोग क्या रखेंगे, इस equation में एक बार x 0 तो आब y 0 रखेंगे, तो x minus 3 into y बराबर हम मान ले तो यहाँ पे 0, तो यहाँ पे हो जाएगा, x 0 में 3 से गुणा तो 0 ही, यह तो हड जाएगा, यह लिखने से का पहता है, 0 में गुणा होता है, उस सब खतम हो जाता है, x बराबर क्या हो गया, 6, यहाँ y बराबर 0 तो x बराबर क्या है, 6, अब देखिए, यहीं से main काम शु हो जाए, बड़ा-बड़ा नंबर माएगा, यह कटाईएगा, बटा में आएगा, लफड़ा बढ़ेगा, इसलिए 0 मानते हैं, इसको इस data को graph पे कैसे लिखते हैं, देखिए, एक, दो, तीन यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं, लेकिन लंबा-लंबा नंबर है, 42 माइनस मे एक्स, और यह प्लस में एक्स होता है, यह प्लस में वाई, इधर माइनस में वाई, बहुत लोग इसे वाई डैस में लिखते हैं, अब 42 माइनस में लिखना होगा, देखिए, उपर यह एक्स वाला पाट है, यह वाला वाई वाला पाट है, बताये थे, एक्स ऐसे लिखा तो कोई बेग्यानिक नहीं बोले है, बस यह हम आपको logically बता रहे हैं, ठीक है, यहां देखिए, यहां हो जाएगा 10 ले रहे हैं, क्योंकि 42 तो होगा नहीं, इतना लंबा कहां तक हिस्ते जाएंगे, ठीक है, तो 10 का अंतरा लिजे, 10, 20, 30, 40, ठीक है, 50, 50 तक ले लिजे, यह म माइनस में होता है, माइनस में 10, माइनस 20, माइनस 30, माइनस 40, माइनस 50, यह होता है, 10, 20, 30, 40, 50, भर लिजए अब, X कमान 0 X और Y अगर 0 बोलो तो यहाँ ही होगा Y कमान 6 तो देखिए बीच में 0 यहाँ पे है 10 यहाँ पे तो बीच में होगा 5 अब 5 के एक थोड़ा सा क्या होगा 6 होगा यानि Y कमान 6 यह वाला Y है प्लस में Y है X कमान माइनस 42 तो इधर वाला X ये वाला लाइन है और माइनस पार्ट इधर है प्लस पार्ट उदर है तो 42 है तो 45 यहाँ पे हो जाएगा 40-50 के बीच में 45 और 41 और यह हो जाएगा 42 अब देखिए एक बार 0 यहाँ पे था X का मान 42 हो गया Y का मान का होगा Y और X 0 यहाँ पे होता है अब हमको बताइए सेंटर से बाहर कौन-कौन अंक मिला एक ठो यह मिला और एक ठो यह मिला इस दोनों को मिला दीजिए ठीक है हमने इसको क्या किया मिला दिया हमको ज़्यादा कुछ नहीं करना है आपको ग्राफ में 60 मिलेगा उसको मिला लेजिएगा ठीक है यह वाला था माइनस 42 कमा 0 और यह वाला था 0 कमा 6 यह वाला पाठ हमको मिला यहाँ तक हम मिलाएं आगे भी बढ़ा सकते हैं उसके बाद अब इसका मिलाएं इसका एक गराब से एक लाइन खेच दे सेकंड वाला X बराबर 0 और Y बराबर माइनस में 2 तो माइनस यहाँ पर मालीजे 5 हो जाएगा तो 2 यहाँ पर हो जाएगा ठीक अब X बराबर 6 5 के बाद क्या हो जाएगा यह बीच में होगा 5 X है अई माइनस वाला तो हमको X वाला प्लस सही है तो बीच में 10 और 0 और 10 के बीच 5 होता है तो यह हो जाएगा 6 अवाई कमान 0 है तो देखें यहाँ दो ठो पॉइंट मिले एक ठो यह बाहर था एक ठो यह दो यह दो पॉइंट को आप मिला दीजी ठीक है ऐसे खीज दीजी ठीक है तो अब बताए इस एक्वेशन से हम लोगों पहला वाला एक्वेशन से यह मिला था X माइनस 7Y बराबर माइनस 42 यह इस लाइन का नाम है और सेकेंड वाले लाइन वाला है कौन सा है X माइनस 3Y इक्वाल टू 6 आप इस पॉइंट का नाम यहां करके लिख सकते हैं इसका नाम क्या था तो 6,0 था और इस पॉइंट का क्या नाम था यही पर जगा है तो लिखे नहीं तो यहां पर लिखे लिखे लिए इस पॉइंट का नाम था आपका 0,2 ठीक है तो हो गया आपका graph ठीक है आप इसको और लंबा आगे खीचना चाहते हैं तो जितना लंबा ले जाना चाहते हैं graph पर खीच सकते हैं तो उम्मीद करते हैं कि graph ये समझ में आया होगा तो बिना देर की हम लोग देखते हैं second number question अब हम लोग देखते हैं question number three आखरी ये क्या कह रहा है उससे पहले एक चीज़ हम आपको समझा दें देखिए अगर हम बोले कि एक बैट का दाम बैट समझ रहे हैं वो उसका दाम अगर मानलीजे की दो रूपया का एक बैट मिल रहा है ठीक और आपने दो रूपया का बैट एक ठो बैट का दाम दो रूपया है और आप तीन बैट खरीदें तो इसका मतलब क्या हुआ यानि तीन तो तीन दो नहीं छे रूपया आपको लेगा आपने क्या किया दो में तीन से गुणा कर द यह देखिएगा इसको भी graph पर भी बनाना है और algebraic expression यानि की algebraical भी बनाना है सबसे पहले algebraical का मतलब आप समझ लेजिए यानि जो 20 गणड़ तीय रूप होता है 20 गणड़ी तीय रूप में उसका समी करण आपको तयार कर जेए तो यह होगे आपका क्या algebraical उसके बास से अगर उसका graph पर खीच दे रहा है तो वह उसका symmetrical यानि की जैमितिय उस तरह हो जाएगा ठीक है आप जैमितिय रूप उसका graph बढ़िया से determined आपको कर देना दिखा देना है अब देखिए the coach of a cricket team by three bats and six ball जो एक coach है वो खरिती है थीन थो बैट और six ball यानि कि तीन थो बैट खरिदिया और छे ball खर दिया एक फॉर three thousand nine hundred यानि 4900 रुप है लगा है याँ आप समझें कि यह बैट है ठीक है और यह तीन थो बैट हो गया आपका ठीक है तीन थो बैट और six ball खरिदने में इस सब का दाम दूनों को मिला करके नाम कितना लगा है 3900 यह 3900 इतना लगा है अब बताइए हमको फोड़े पता है कि एक बैट का दाम कितना है तो जब नहीं पता है तो हम लोग इसको कुछ मानेंगे ठीके अगर मान लिजे कि एक बैट का दाम X मान ले तो बैट का गो है तीन गो तो तीन X हो जाएगा अब प्लस करेंगे एक बॉल का दाम अगर हम Y मान ले अब बॉल कितना है 6 तो 6 Y अब दोनों दाम को मिला करके कितना हो जाएगा 4900 रुपय हो जाएगा ठीक है तो ये उमेद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा एक बॉल का दाम X रुपया तो तीन बॉल का दाम तो गुणा होगा से ना फिले यहाँ पे होता है अब यहाँ पे deeply हम लोग कैसे समझेंगे वो हम आपको बता रहे है together रूपी यानि कि माना की एक बल्ला का दाम ठीक है वो बल्ला मत समझेगा ठीक है बल्ला का दाम एक सुरुपिया है और यहाँ पर गेंद का दाम कितना है तथा गेंद का दाम वाई रूपेश अब यहाँ according to question हम लोग चलते हैं पूरा यहाँ पे यानि कि पुरास्न से तीन बैट और छे बल्ला तो हो जाएगा तीन बैट एक से तो यहाँ पे हो जाएगा 3X प्लस 6Y बराबर 49 रूपे ठीक है उसके बाद से कह रहा है लेटर फिर बाद में C by another बैट एंड 3 more balls of the same kinds of यहाँ पे लिका है 30 hundred समझे 1300 यानि कि 13 100 रूपे यानि कह रहा है कि फिर वो खरी दिये एक बल्ला खरी दिये और 3 बैट खरी दिये तो एक बल्ला यानि कि 1X और 3 बॉल यानि कि 3Y अद दोनों को मिला कि कितना है 1300 रूपे है ठीक है तो यह equation 2 हो गया आपका ठीक है यह समीकरण 1 यह समीकरण 2 आप यहाँ पर क्या बना लिए यह जबरात और थोड़ा आपने solve तो करी ही लिए अब इसको solve करेंगे अब यह 1 नहीं लिखते हैं हम लोग ठीक है 1 में X से गुणा करता है अब बताई कि आपको हम पहले ही बता चुके है कि अगर दोठो equation दिया हो ठीक है तो उसको solve कैसे करते हैं आप कई तरीका से देखिए X और Y किसी का एक का बेलू कुछ भी रखिए जो आपके दिमाग में O रखिए या फिर कोई-कोई नया नया बिदी से भी बनता है ठीक है X का मान निकाल के इसमें लेगा के भर देजिए आपके according जो समझ में आए किसेगा इसका गराफ खिचना है एक equation को solve करेंगे और इससे जो मिलेगा उसे एक box में इकठा करके रखेंगे इस box में हम लोग रखेंगे इकठा करके ये ध्यान रखना है X जो भी रखेंगे यहां रखेंगे Y अपने से मिलेगा तो यहां रखेंगे यहां कुछ common लिजिए तो 3 common लिजिए दूनों में 3 का पढ़डा मिलता है तो यहां बचेगा X और यह 3 दूना चो दो बारों में कट गया और यहां पे 4900 हो गया ठीक है इसको कटाई तो 13 हो जाएगा ठीक है इसको कटाई तो 13 हो जाएगा ठीक है अब इसको solve की जगा तो ज़्यादा आसान रहेगा यह समी करण वाला X समझेगा यह वाला को solve की है इसी कौम बनाए देखिए आप इसमें भी भरियेगा ने X कमाण 0 तो भी कोई दिकत नहीं है लेकिन यहां common ले लेने से जानते हैं थोड़ा सा आसान हो जाता है अब common कैसे लेते हैं तो देखते हैं कि दोनों में किस कौन सा पहड़ा मिल रहा है तो तीन का पहड़ा दोनों में मिल रहा है तो यह दोनों तीन के पहड़ा में आ जाता है तो यहां तीन बाहर जब निकाल लिए तो यहां X सिर बचा आई तीन कितना बार में छे आता है दो बार में 2i हो गया ठीक है और यह कटा दिये इस दे 3 से तो यह 13 हो गया एतना मज़िये अब यहां x बराबर हम 0 रखेंगे जब x बराबर यहां 0 रखिएगगा और यहां हो जाएगा 2y तो यहांपे आपको 1300 यह हो जाएगा ट्वाइगा 2y बराबर 1300 हो जाएगा दो चक बार और यह वाई बराबर कितना हो जाएगा एक दो पॉच रहाई बराबर हुए छेसो पच्छास ठीक है वह बराबर क्या आया कि 115 अब यहां वाई कमान 0 भरीं तो जब वाई कमान आप 0 भर यहां भर है ठीक है दूसरा कंडिशन है इसी में आप सोचिए कि एक्वेशन मेरा यह है अब य बराबर जब 0 भरिएगा तो य जीरो हो जाएगा जीरो में दो से कुणा करने से तो सब छे सो आठ सो एक हजार फिर हो जाएगा आपका बारह सो फिर आपका चौदा सो फिर यहां पे लिखिए दो सो चार सो छे सो आठ सो एक हजार यह मिटा देजिए इसकी कोई जरूवत नहीं है फिर उसके बाद से 1200 फिर उसके बाद से दोद 앞에 लैए एकस बराबर जीरो यहां दोनों 0 कमाँ 0 होता है यह एकस डैस है और इधर वाला एकस होता है यह यह ओ गया नीची वाला वाई डैस हो ठीक है निगेटिव ये दोनों होता है 0,0 x बराबर 0 और y बराबर 650 तो बते हैं 600 फिर बीच में होगा 700 फिर 800 होगा तो 600, 600 और 700 के बीच में यहाँ पे होगा ठीक है साड़े 600 होगा उसके बास से यहाँ 1300 है ठीक है, 1300 x का मान 1300 तो यहाँ पे देखिए 1200 और 1400 के बीच में 1300 आएगा ठीक है और ये दोनों को हम लोग क्या करेंगे मैच कर देंगे यहाँ आपका था 1300 x का बैलू और y का बैलू 0 और यहाँ था x का मान 0 और 0 और y का मान 650 ठीक है, अभी हमको एक समिकरण से एक लाइन मिला ठीक है, अब दुसरा समिकरण हम लोग सल्व करें ठीक है, दुसरा समिकरण यहाँ पे x यह वाला दो नमबर, x प्लस 3y is equal to आपका है 1300 यहाँ डारेक्ट आप भरिएगा अब थोड़ा सा नमबर देखिए, अब यह वाला तो नॉर्मल बता दी यहाँ कुछ ऐसा भरिए कि जल्दी कर जाए यहाँ पे एक काम किजिए, y बराबर पता है क्या भरिए, y बराबर कुछ बड़ा नमबर भरिए, अगर हम भरे भी तो y बराबर हम भरते हैं, आपे 300 बरते हैं, y बराबर कितना भरें, 300, देखिए आसान हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा 300 और यह हो जाएगा 300 तीन तरीका हो जाएगा आपका 900 और 900 पुलस में इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा तो हो जाएगा यहां पे तीरा सो माइनस 900 और तीरा सो में से 900 जाएगा तो हो जाएगा 400 यह वाला जो हमको मिल रहे हैं कहां एक डबा में इकठा करकर रखना पड़ेगा न एक काम करते हैं आप यहां पे मत बनाएगा आप यह तो जगह में हम लोग ऐसे बना रहें आपके पास कॉपई होगा उसमें बेहतरिन तरीका से बनाएगा ठीक है इसमें नहीं बना के हम लोग इधर भी बना सकते हैं ठीक है बस आपको समझना है हम कोई कठा किया हूए एक जगह चाहिए कुछ नहीं है अच्छा एक बात बती दोनों भैलु आ रहा है कि नहीं 300 आ रहा है 400 और कोई भी आप बर सकते हैं आपकी मर्जी डो बर तीन बर चार बार जितना पर मन करवाई यह आपको बस आसान लगना शहिए ताकि यहां भरने का मतलब हुए कि इधर भेजेंगे घटाएंगे फिर 3 से कटाएंगे उससे बेतर है कि यहीं पर कुछ अलग भर एक बर का भरेंगे 300 अब भर दीजे 400 वाई बराबर अगर आप 400 भरेंगे ठीक है तो क्या होगा भर के देखिए X पलस 3 इंटू 400 बराबर 300 हो जाएगा एकस बराबर बराबर डारेक्ट डाली चारतियां ही 1200 होगा इधर ले जाके बेजेगा तो 300 में से 1200 घटेगा कितना हो जाएगा X बराबर 100 हो जाएगा ठीक है यह अच्छा तरीका है आपको बनाने के लिए कैसे हुआ यह इक्वेशन है इसमें हम भरे है यह डारेक्ट यहां लिखे यहां लिखे नहीं है यह डारेक्ट भरे है X उतार दिया है 3 उतार दिया है Y का बैलू हम क्या भरे है Y का बैलू यहाँ देखिए Y का बैलू हम 400 भरे है ठीक है ये वहला हम y बराबर 400 भर हैं तो 4 ते यहीं 1200 हो गया 1200 पलस में नहीं आएगा तो माइनस में हो गया x बराबर 100 हो गया अब इसका अगर आपके चीए x बराबर 400 यानि x बराबर आपका 400 y बराबर 300 y बराबर कितना है तो यहां पर हो जाएगा 200 400 के बीच में 300 ठीक है यानि हमको का मिला x बराबर मिला हमको 400 और y बराबर मिला हमको 300 ठीक है तो इस हिसाब से ग्राफ कहां जाएगा ऐसे मिला लेजिए यहां एक पॉइंट मिला ठीक है उसके बाद से x बराबर 100 जब x बराबर यहां 100 होगा बीच में y बराबर 400 ऐसे मिला लेजिएगा यह आपको दिमाग में आ रहा हो कि सर जब यह दो पॉइंट मिला है तो डिरेक्ट इसको क्यों नहीं बिला है देखेंगे अगर दो अलग-अलग पॉइंट मिलता है तो इस ही सबसे तो चार गों पॉइंट हो जाग ना एक दो तीन चार समिकरण दो है आपका ग्राफ को हो यहां पर यहां पर यहां पर देंगे तो जब यह मिला तो देखिए यह दोनों लाइन कैसे आया पैरलल आया ठीक है इधर आप सही से और सीधा मिलाइएगा जब इदर यहां पर क्या था तो यहाँ पे था 100,400 और यहाँ पे क्या था 400,300 100,400 और 400,300 यह आपका रहा अगर आप जो दोरो राइन पहलाल है अगर हम अपने से एक कोस्टन पूछे आप से कि बताए इसका कितना हल होगा तो यहाँ आप बताईए कहीं कटा है दोनों लाइन एक दूसरे को कहीं नहीं काट रहा है तो यहाँ एक भी हल नहींगा कोई हल नहीं होगा ठीक है तो यह आप दिमाग में भर ली जाओ इसका लीजिए इस की इन्सट उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आया होगा ठीक है और जो भी आपको डाउट रहा है जो भी परषानी वह रहा है उसको कमेंट बुक्स में प्लीज कमेंट किजिए इसार आपको ये कंफिजन है फिर हम लोग बिना देर के चलते हैं तिन नंबर कोश्चन देखे हैं किलो के मानने कि तीन किलो चीनी का दाम बता ही ऐसे पूछे तो कोई बता सकता है कोई नहीं बता सकता है कि पता तो होना चाहिए कि चीनी को रुपय किलो है ठीक है यहाँ पर बोले कि दो केजी हमारे पास एपल है ठीक है और एक केजी ग्रैफ on a day was founded to be 116 यहाँ पर बोला जा रहा है कि दो केजी सेव और एक केजी जो ग्रैफ से अंगूर है इस दोनों का दामों मिलाए गए तो 160 रुपय का पड़ा है अब बताइए हम लोग को पता है कि 2 किलो सेव का दाम कितना है ठीक है अगर मान लेजे कि 1 किलो सेव का दाम अगर 2 रुपया रहता है तो 2 किलो का दाम 2 में 2 से गुणा कर देते चार हो जाता है ठीक है इसमें गुणा कर देते लेकिन नहीं पता है तो अगर यहाँ एकस मानेंगे एक किलो कादाम अगर मानले यहाँ पर एक्स तो दो किलो कादाम कितना हो जाएगा दो में एक्स से इसे इसे गुणा हो जाएगा दो एक्स उची तरह अगर मानले हम एक किलो ग्रैप्स कादाम मानले वाई रुपिया ठीक है तो एक किलो का दाम वाईयर हो जाएगा ठीक है आप दोनों यहाँ पे लगा है गुणा करने के बाद आप बताएए यहाँ पे हम आपको बताए थे कि एक किलो का दाम मानली जे दो रुपिया है तो दो किलो का दो दूना केतना हो जाएगा चार रुपिया हो जाएगा अगर हम मानने एक किलो का दाम फिर दो रुपिया तो ये भी हो जाएगा दो रुपिया, चार अदू कितना हो गया, छे, वैसे ही ये बोला है कि इसका दाम और इसका दाम, दोनों दाम निकल जाए, उसके बास से अगर मिलाएं तो कितना रुपिया हो रहा है, 160 रुपिया, य यानि कि माना की एक केजी सेव का दाम कितना हो जाएगाmekस रुपिया तथा ऊई किजी और फ़ कि नगूर का दाम ग्रैप्स का दाम कितना हो जाएगा वा है रुपिया प्रेच्चन से यहां आली कहेंगा according to question, प्रवस्न से, अब प्रवस्न से का मतलब होता है, देखिए, प्रवस्न से देखिए, बहुत, मने, language को relief कर देता है, कैसे, प्रवस्न लिखने के बाद होता है, कि प्रवस्न बाकी सब पढ़ लिए, उकरा बाद जो language होगा, समझ के, क्या result निकलता है, जब एक किलो सेव क दाम एक सुर्पिया, तो दो किलो का दाम कितना हो जाएगा, दू एकस, कितना हो जाएगा, टू एकस, जब एक किलो का दाम वाई रूपिया, तो एक किलो लिख दिजा, दोनों का योग कितना है, दोनों दाम मिला करके, कितना है, एक सो साथ रूपिया है, सेम वैसे ही पर केट में खरीदने जा रहे हैं तो y रुपिया देना पड़ रहा है तो दू के लोग खरीदेंगे तो जितना दम होगा उतना में गुणा होगा तो हो जाएगा यह कितना 2y is equal to दूनों दाम मिला करके कितना रुपिया देना पड़ रहा है तीन से रुपिया हो गया equation तयार equation 1 और equation 2 यहां देखिए आपने एक काम कर लिया algebra आपने बना लिया ठीक है अब इस algebra को क्या geometry रूप से यानि कि solve बढ़िया से करना है आपको थोड़ा साम graphical रूप से भी इसको solve कर दे तो अब यहां पर क्या किजेगा आपको हम बताया थे कि पहले एक equation को solve किजेगा उससे कुछ दबा मिलेगा देखिए जैसे कि हम first equation को sum current x यहां अगर करें तो यहां हो जाएगा 2x प्लस y is equal to 160 एक डबा बनाते है देखिए यहां x और y का जो भी value मिलता है इक अठा करके इसमें रखेंगे अगर अपने से बताये थे ना अपने से अगर x का value यहां 0 रखें क्या रखें तो y बराबर सिर्फ का बचेगा y बराबर बचेगा 160 आपको 1 मिला यह 160 एक बर y बराबर 0 रखें तो जब y बराबर 0 यहां रखेंगा तो यह खतम हो जाएगा तो क्या बचेगा यानि कि 2x प्लस 0 बराबर हो जाएगा 160 तो 2x बराबर हो जाएगा 160 यहां हो जाएगा 80 x बर बड़ाबर 0 रखे तो X बड़ाबर क्या मिला और C मिला ठीक है एक यह equation होगा हमको डबा में सब हम collect कर लिए अब यहां graph के recording हम लोग देखें ठीक है तो graph इस पर आ जाना चाहिए यहां हम भर रहे हैं 0 0 कमा 0 हता है देखिए बड़ा बड़ा number आ रहा है तो एक दो से काम नही और यहां पर लिखते हैं 50 100 150 और फिक्या हो जाएगा 200 हो जाएगा यहां पर लिखते हैं 50 100 150 200 सेकेंड इक्वेशन को सब्किजिये ठीक है इधर अगर जगा नहीं तो एक पर इसका स्कीन शोट ले लिए हम इधर आपको सल्प कर देते हैं इतना में ठीक है यह फर्स्ट हो step 1 हो गया यह वला आपका step 1 हो गया आप step 2 देखिए यहां पर 2 क्या कर रहा है अब इसको solve किजिए यहां लिख रहे हैं 4x plus 2y is equal to 300 ठीक है इसका एक डब्बा यहां हम लोग बना लेते हैं डब्बा बनाने के बाद यहां x और यहां वाई जब x का value हम 0 भरेंगे देखिए कोई भी आप भर सकते हैं लेकिन कोशिस किया जाता है ठीक है कि 0 भर है ताकि जल्दी कड़ जल्दी इस साल्व हो जाने तो फिर तो आप खुछ भी आपकी मर्जी जो मन करें वो भर सकते हैं जब यहां पर आप x बराबर 0 भरिएगा ध्यान से देखिए जब यहां x का मान 0 भरिएगा तो 0 में 4 से गुणा के यह तो 0 हुए हो जाएगा यहां खतम हो गया कहानी यहां बचा 2y यहां बचा 300 दो से कटाईएगा तो यह हो जाएगा 150 y बराबर कितना हो जा रहा है 150 यह डारेक्ट हम सल्व किये हैं ठीक है अब इस हिसाब से अब इसको मिटा भी दें साब जो है लिख दें ठीक अब बताईए एक बर हम y का मान 0 भरे तो जिसका मान 0 भरते है वो उसके अब समझ लिए तो यह बचेगा आपका 400 कटाई 300 कटाईए इसको में भी कहीं पॉइंट में जाए देखते हैं ठीक है चारतियां बार चार्ज हो चार पुचे 20 चार चोग 24 चार सते 28 यहां 28 कटा यहां 28 में दो थो बचा 0 हो जाएगा 20 हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 4 पुचे 20 एक्स बराबर 75 आया कितना है 75 अब देखिए तो यह वैलू भरिये अब यह हमारे पास दो ठो यहां पे मिला एक्स और वाई कमान इस दो समिकरण से दो ठो हमको क्या मिला कुछ हमको डेटा मिला इस से हम लोग ग्राफ कीचेंगे एक्स कमान जब हम 0 रखे थे तो तो यकमान 160 आया था तो देखिए 50 एक्सो पचास यहां पे है तो एक्सो साथ सत्र असी नब्बे अफरी क्या हो जाएगा यह indifferent हो जाएगा तो देखिए यहां पे हो जाएगा आपका एक्सो साथ यहां इसको थोड़ा सा आप बढ़िया से कर दीजेगा खुला ठीक है अब वह गर आएगर अस्य ले ने ठीक है तो य का मन का हो जाएगा यहाँ पर जीरो है इस दोनों को का करेंगे हम लोगलोb मिला देंगे ठीक है हम कि इसमें free रहता है कि जो मन करे वो भरिये ठीक है जो अच्छा लागे number वही भरना है लेकिन जैसे number भरिये कि आप ऐसे कटाने भी बड़े है कहा जाता है कि तुमको फिरी दे दिया जाए तो कोई ऐसा काम मत कर दो जो काम आपके जाए भूगतना तो आपको है अभी जो आप जिस condition में भी है समझें कि आप जो गलति कियें उसका सजा भूगत रहे है ठीक है तो यहाँ पर वही हो रहा है देखिए x बराबर 0 और y बराबर 150 यहाँ पर ठीक फिर उसके बास से x बराबर 75 तो 50, 60, 70 यहाँ पर ही होगा ठीक है आपके ग्राफ में बहतर तरीका से यहाँ पर हो जाएगा आवाई बराबर क्या हो जाएगा आपका 0 तो यह दोनों को मिला देजिए ऐसा लग रहा है कि यह लाइन पैरलल होगा ठीक है आप अपने ग्राफ में इसको देख लिजेगा दोनों लाइन पास से ही गुजर रहा है ठीक है थोड़ा थोड़ा का डिफ्रेंस है तो इस हिसाब से आपका यह दोनों ग्राफ हो गया तो उम्मीद करते हूं कि आपको equation भी समझ में होगा देखिए आपको इस पर ज्यादा ध्यान focus कैसे रखना है देखिए अगर आप समिकरण तयार कर लिए उसके बाद से एक समिकरण उठा के इसका value खुद से भरना है जो भी data मिलेगा एको डबबा में ही कठा करना है फिर दुसरा समिकरण उठाना है और उसमें 0 भरिये आपको जो मन करे वो भरिये यहाँ जो भी number रहेगा उसको data बनाना है उसके पासे इस graph आपका copy रहेगा उसमें आप deeply इसको खीचेगा जो 0 होगा वो 0 होगा वाई कमान आप आगे भरेगा उससे एक graph बनेगा उससे एक line बनेगा इस जो डबबा में ये product रहेगा इससे एक line बनेगा दोनों line कैसे है आप उसका decide कर सकते है हमने दोनों इसको represent कर दिया दरसा दिया तो लिजे इसका skin sort ठीक है और फिर हम लोग आप देखेंगे अगला जो आपका 3.2 है अब इसके पास तो और easy है ये तो आपको बनाना भी पढ़ रहा था क्योंकि result बहतर लाना है तो कुछ तो आपको देखें कुछ पाने के लिए कुछ तो खोना पड़ता है तो थोड़ा सा अपने खुसियों को अलग रखिए अब पढ़ाई पर focus केजिए तो फिर मिलेंगे 3.2 में तब तक के लिए जहन